हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या। स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स Egg pulao, वो भी कढ़ाई में, एकदम कम टाइम में और झटपट तरीके से। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, तो आप वीडियो पूरा देखिएगा और पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। देखते हैं Egg pulao बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको पसंद आया कि नहीं आया। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है दो गिलास चावल। तो ये नॉर्मली चावल है जो हम डेली यूज में खाते हैं, वही चावल मैं ली हूँ। आप चाहें तो पतला वाला चावल भी ले सकते हैं जो पुलाव के लिए आता है। तो इसे हमें पहले उबाल लेना है चावल को, मतलब पका लेना है। तो कुकर में नहीं पकाना है हमें, ऐसे कोई गंज वंज में बनाना है। तो ये देखिए मैंने चढ़ा दिया है। अब इसे हम निकाल लेंगे पानी से। पकने के बाद एकदम चावल को हमें नहीं पकाना है, थोड़ा सा कड़ा रहेगा तभी हमें निकालना है इसे। तो ये देखिए मैंने पानी से छान लिया, चावल को मैंने निकाल लिया है। तो हमें इस तरह से इसे पकाना है। और यहाँ मैंने लिया है अंडा, आप देख रहे होंगे। तो मैं तीन अंडा यहाँ ली हूँ और उसे मैंने कट कर दिया है बीच से उबालने के बाद में। यहाँ लिया है मैंने मिर्च पाउडर, नमक और हल्दी। मसाला में इतना ही लगेगा, तो इसमें से हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे, इतना नहीं डालना है। खड़े मसाले में हमें डालना है फ्रेंड्स दो इलायची, एक तेज़पत्ता, एक चम्मच जीरा, चार लौंग लिया है मैंने, दो छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची, इतना हमें डालना है खड़ा मसाला। अंडा आप चाहें तो कुकर में भी उबाल सकते हैं। कुकर में आप डाल दें अंडा और पानी और एक सीटी लगा दें, एक सीटी में अंडा अच्छे से उबल जाता है। और यहाँ लिया है मैंने रिफाइन तेल, तो आप चाहें तो घी में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ तेल ली हूँ, घी में भी आप बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले गैस ऑन करके एक पैन चढ़ाना है। तो यहाँ मैंने पैन चढ़ा दिया। अब इसमें डालेंगे तेल। तो तेल दो बड़े चम्मच डालना है। अगर आप घी में बना रहे हैं तो घी भी आप दो चम्मच डालें भर के। अब तेल गर्म होने के बाद में ये पूरे खड़े मसाले हम एक साथ डाल देंगे, एक ही साथ हमें ऐड करना है। तो ये देखिए डाल दिया मैंने। और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। इसमें हम प्याज नहीं डालेंगे इस पुलाव में, बिना प्याज के बन रहा है ये। तो यहाँ मैं प्याज लहसुन नहीं ली हूँ। अब इसे थोड़ा सा भूनने के बाद में हम गैस को थोड़ा कम कर देंगे, क्योंकि यहाँ मसाला डालना है हमें। तो मसाला आप तेज़ आंच पे डालेंगे तो मसाला काला काला हो जाएगा। तो आप गैस को थोड़ा कम कर दें और तेल को नॉर्मल होने दें। इसके बाद ही मसाला डालें। अब डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर। तो आप देख रहे होंगे चम्मच का साइज़, चम्मच छोटी है। मिर्च पाउडर डालेंगे, ये देखिए एक चम्मच मिर्च पाउडर डाला मैंने।
थोड़ा सा ऐसे मिक्स कर लेंगे चम्मच से। इसमें मसाला और कुछ नहीं डालना है हमें। उसके बाद अंडा डाल देंगे और अंडा को डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा मसाले में भून लेंगे अंडे को। तो अंडे को हमने बीच से काट लिया है, तो थोड़ा आराम से चलाएं ताकि ये इसके टुकड़े ना हो। तो धीरे से आराम से चलाना है इसे। तो थोड़ा सा इसे भून लेंगे। तो ये देखिए अंडे को हमने भून लिया मसाले के साथ में। अब डाल देंगे नमक। तो नमक स्वाद के अनुसार डालें, अंदाज से डालें, ज़्यादा ना हो। पुलाव में हल्का नमक ही ठीक लगता है। तो नमक डाल दिया मैंने। फिर से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे इसे इस तरह से, आराम आराम से चलाना है। तो अंडा हमारा भुन गया मसाले के साथ में। एकदम ज़्यादा नहीं भुनना है, हल्का सा भुनना है इसे। अब भुनने के बाद में यहाँ डाल देंगे चावल, जो हम चावल पका के रखे हैं। तो धीरे धीरे करके पूरा चावल हमें डाल देना है और मिक्स कर लेना है अच्छे से। और यहाँ डाल देना है थोड़ा सा गरम मसाला और उसके बाद थोड़ी सी धनिया पत्ती। और ये हमारा कढ़ाई वाला eggpulao फटाफट बनकर तैयार हो गया फ्रेंड्स। आप देख रहे होंगे कितना जल्दी बन गया। बस चावल पकाने और अंडे को उबालने में जो टाइम है, बाकी इसे बनाने में एकदम टाइम नहीं लगता। आप किसी को ही बना के खिलाएंगे तो ज़रूर पसंद करेगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एकदम हल्के हाथों से मिक्स करना है ताकि अंडा जो है टूटे नहीं, वो ठीक से रहे। टूटने के बाद में फिर अच्छा नहीं दिखेगा आप सर्व करेंगे तो। यहाँ मैंने अच्छे से मिला लिया। अब इसे एक प्लेट में मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ कि किस तरह से हमारा ये eggpulao बना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये eggpulao इस तरह से बना है और एकदम देखने में भी अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसे बिना सब्जी वब्जी के भी ऐसे ही खा लेंगे। तो ये देखिए, मुश्किल से दस मिनट लगा इसे बनाने में, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।